Hello my dear friend, how are you? I am fine too. देखिए, आज का मैंने टॉपिक रखा है types types and characteristics of rocks, मतलब चट्टानों के प्रकार एवं विशेषताएँ। इसमें हम खास करके आज फोकस कर रहे हैं igneous rocks पे, क्योंकि igneous rocks आप जानते हैं कि चट्टानों का वर्गीकरण करेंगे तो उसका एक प्रकार है। अब जैसे टॉपिक ऑफ डिस्कशन आज हमने रखा है कि रॉक्स क्या होता है, igneous rocks क्या होता है, लेकिन उसके पहले हम क्लासिफिकेशन ऑफ रॉक्स करेंगे, क्लासिफिकेशन ऑफ igneous rocks फिर करेंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया है कि आज का जो टॉपिक है वो igneous rocks पे है। अब क्ला-, igneous rocks का जब क्लासिफिकेशन करेंगे तो इन फर्स्ट आएगा हमारा एक्सट्रूसिव igneous rocks, जिसको हम बहिर्वेधी अथवा बाह्य आग्नेय चट्टानें कहते हैं। फिर है इंट्रूसिव igneous rocks, जिसके दो टाइप हैं, प्लूटोनिक रॉक्स और हाइपाबेसाल, हाइपाबेसाल रॉक्स। तो चलिए इसी तरह से हमने कुछ पॉइंट बनाए हैं जिसका हम डिस्कशन करेंगे, आपको रिटर्न फॉर्म में सब कुछ मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो टॉपिक ऑफ डिस्कशन हमारा स्टार्ट हो रहा है। तो भूपर्पटी का ऊपरी भाग स्थलमंडल का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। धरातल से 16 किलोमीटर की गहराई तथा, अ, 95% भूपर्पटी चट्टानों की बनी हुई है। साधारणतः चट्टान सबसे ऐसे पदार्थों का बोध होता है जो पत्थर की भांति हो, परंतु वैज्ञानिक भाषा में वे समस्त पदार्थ जिनसे भूपर्पटी का मतलब का अर्थ क्रस्ट का निर्माण हुआ है, चाहे वे ग्रेनाइट की भांति कठोर हो या चीका, रोड़ी अथवा मिट्टी की भांति नरम एवं मुलायम हो, चट्टान कहलाते हैं। हम लोग बचपन से करते आए हैं, ये रट्टा सा हो गया है। विभिन्न विद्वानों ने चट्टानों की परिभाषा अपने अपने ढंग से की है, जिनमें बहुत सारे परिभाषा आएँगे, लेकिन मैं उनको कंक्लूड करके बता दे रहा हूँ कि सभी ने यही बोलने की कोशिश की है कि rocks are aggregate of minerals. अब मिनरल्स की बात आ गई तो मैं चट्टान और खनिज मतलब कि मिनरल्स के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। चट्टानों की उपयुक्त जो भी हमने परिभाषा की चर्चा की, जैसे कि टॉर और मार्टिन का दिया हुआ है, फिंच या त्रिवारदा का दिया, फिंच और त्रिवारदा का दिया हुआ है, पीजी, पीजी वार्सेस्टर का दिया हुआ है। हमने सबको कंक्लूड करके आपको बताया कि rocks are aggregate of minerals. तो यहाँ पर हमने और क्या कंक्लूजन निकाला कि चट्टानों और खनिजों का गहरा संबंध है। ठोस अवस्था में पाए जाने वाले विभिन्न खनिजों से चट्टानों का निर्माण होता है। प्रत्येक खनिज में दो या दो से अधिक साधारण रासायनिक तत्व होते हैं। लगभग 2000 विभिन्न खनिजों में से केवल 12 सामान्य खनिज हैं जो पृथ्वी के सभी स्थानों पर पाए जाते हैं। इन 12 खनिजों का 12 खनिजों को चट्टान बनाने वाले खनिज कहते हैं। सामान्य खनिज आठ मुख्य तत्वों से बनते हैं। भूपर्पटी के सत्तासी परसेंट, एटी सेवन परसेंट खनिज सिलिकेट हैं, मतलब कि एस आई से बने हुए हैं। क्वार्ट्ज के दो तत्व सिलिकॉन तथा ऑक्सीजन हैं। इसी प्रकार कैल्शियम, कार्बन तथा ऑक्सीजन के योग से चूने का कार्बोनेट बनता है। कैल्शियम कार्बोनेट बोल सकते हैं सी ए सी ओ थ्री। खनिज कई प्रकार के होते हैं। यदि खनिज का धरातल चिकना और चमकीला है तो यह मुख्यतः मेटालिक होता है, धात्विक होता है, जैसे कि तांबा, सीसा तथा सोना। यदि खनिज का धरातल चमक रहित है और प्रकाश किरणों को प्रतिबिंबित नहीं करता तो यह अधात्विक खनिज है, जैसे जिप्सम, क्वार्ट्ज और अभ्रक। अगर चट्टानों का वर्गीकरण करें तो हम ये भी बचपन से पढ़ते आए हैं कि चट्टानों के तीन वर्गीकरण हम कर सकते हैं। आग्नेय चट्टान, अवसादी अथवा तलछटी चट्टानें भी बोलते हैं, रूपांतरित अथवा कायांतरित चट्टानें, मतलब igneous रॉक्स, सेडिमेंट्री रॉक्स और मेटामॉर्फिक रॉक्स क्रमशः हम इन्हें कहते हैं। तो चलिए अब हम igneous rocks स्टार्ट करते हैं। तो आग्नेय चट्टान लैटिन भाषा के शब्द इग्नि से लिया गया है, जिसका अर्थ आग होता है। अतः ये ऐसी चट्टानें हैं जिनका निर्माण पृथ्वी के भीतरी भाग में उपस्थित गर्म द्रव्य के ठंडा होने से हुआ है। Igneous rocks are formed through the solidification of molten materials. सभी चट्टानों का मूल पदार्थ गर्म, तरल, चिपचिपा मैग्मा है, जो भूगर्भीय ताप के कारण 60 से 100 किलोमीटर की गहराई से दरारों में होता हुआ, दरारों मतलब सीडार में, ज्वालामुखी का जो सीडार है जो फटता है, मैग्मा जिससे निकलता है राह, धरातल की ओर बढ़ता है। तरल मैग्मा जब पृथ्वी के तल पर पहुंचता है तो उसका गैसीय अंश वायुमंडल में विलीन हो जाता है, उड़ जाता है और वह लावा में परिवर्तित हो जाता है। वही लावा जब जम जाता है, सॉरी, वो जो मैग्मा जम जाता है वो लावा में परिवर्तित हो जाता है। जैसे कि एक मैंने फिगर बनाया है, वो मैं आपको दिखाऊं। देखिए यहाँ पर मैग्मा है, मॉल्टन मटेरियल, ये सीडार के थ्रू निकला। लोग कहते हैं कि यहाँ पर ऐसे रेडियो एक्टिव एलिमेंट हैं जिसकी वजह से यहाँ पर संवहन तरंगे उत्पन्न होती है। उनके फिशन और फ्यूजन से संवहन तरंगे मतलब कन्वेक्टिव करंट यहाँ पर प्रोड्यूस होता है और वो बहुत तेज़ी से जहाँ पर धरती कमज़ोर होता है वहाँ से ये निकल करके बाहर आना चाहता है।
Lower pressure to higher pressure. अब क्या होता है कि जो फाड़ करके निकल गया, यहाँ ज्वालामुखी का, बड़ा ज्वालामुखी हो चाहे छोटा ज्वालामुखी, ये मैग्मा पर डिपेंड करता है, यहाँ निर्माण होता है। जो बाहर आ गया, ये धरातल है, जो बाहर आ गया वो एक्सट्रूसिव igneous rocks कहलाया, और जो अंदर रह गया वो इंट्रूसिव रहा। जो धरातल के पैरेलल रहा, जो धरती को फाड़ कर, धरती के अंदरूनी पार्ट को फाड़ करके जम गया, वो सील कहलाया। और जो लगभग परपेंडिकुलर होने की कोशिश किया और इस तरह से जमा, वो डाइक कहलाया। अब बीच वाले पार्ट, ना धरती ना पाताल, इसके बीच में जो रह गया उसको हम हाइपाबेसाल या अंतर्भेदी चट्टान कहते हैं। चलिए हम उसी की ओर चल रहे हैं। अब थोड़ी सी थ्योरी में बोल देता हूँ कि स्थिति के अनुसार आग्नेय चट्टानें निम्नलिखित दो प्रकार की होती हैं। एक तो कहलाया एक्सट्रूसिव igneous rocks, जिसको हम बहिर्भेदी अथवा बाह्य आग्नेय चट्टान कहते हैं, और दूसरा है इंट्रूसिव igneous rocks, जिसको हम अंतर्वेधी अथवा अंतर्गामी अंतर्गामी चट्टानें कहते हैं। तो चलिए पहले समझिए एक्सट्रूसिव igneous rocks को। जब मैग्मा किसी कारणवश धरातल पर ज्वालामुखी के रूप में लावा बनकर निकलता है तो ठंडा होकर ठोस रूप धारण कर लेता है। ये लैंग्वेज हो गया, बाकी तो मैंने आपको समझा दिया। और बहिर्वेदी चट्टानों का निर्माण करता है। इन्हें ज्वालामुखी चट्टानें भी कहते हैं। बाहर आकर लावा एकदम ठंडा हो जाता है, जिससे इन चट्टानों के रवे बहुत छोटे होते हैं। इनका टेक्सचर बहुत ही फाइन होता है, फाइन टेक्सचर का होता है। ये चट्टानें देखने से महीन कणों वाली लगती हैं। जब इनके कण बहुत ही महीन होते हैं तो ये चट्टानें कांच जैसी दिखाई देती हैं। बसाल्ट इस प्रकार की चट्टानों का प्रमुख उदाहरण है। बसाल्ट यह चट्टान प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिमोत्तर भाग में लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई है। इस क्षेत्र को डेक्कन ट्रैप कहते हैं, दक्कन का पठार भी बोलते हैं। बेसाल्ट का उपयोग सड़क बनाने के लिए किया जाता है। इस चट्टान के क्षरण से, वेदरिंग से, डेनुडेशन से काली मिट्टी का निर्माण होता है, जिसे रेगूर कहते हैं। और दूसरा जो है आपका इंट्रूसिव igneous rocks. तो जब मैग्मा धरातल तक पहुँचने से पहले ही उसके नीचे जम जाता है, जैसा कि आपको मैंने फिगर में अभी दिखलाया था कि जब मैग्मा धरातल तक पहुँचने से पहले ही उसके नीचे जम जाता है तो आंतरिक आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। ये दो प्रकार की होती हैं, पातालीय और हाइपाबेसाल, जिसको हम हिंदी में मध्यवर्ती चट्टान बोलते हैं। मध्यवर्ती चट्टान का गैब्रो बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है, पेगमाटाइट बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। पातालीय चट्टानों में आप बिल्कुल याद रख लीजिए ग्रेनाइट, एकदम मुंह पे होना चाहिए। तो पाताली चट्टानें आपको हम बता दे रहे हैं पहले, जैसे कि ये यूनानी भाषा के प्लूटो शब्द से लिया गया है जिसका अर्थ पाताल है। हमारे आ, हिंदी या कहीं का हमारा जो एथिक है उसमें भी पाताल को ही समझा गया है। प्लूटो को हम कुबेर मानते हैं और कुबेर आ, को रावण का भाई माना गया है और ऐसा ही माना जाता है कि रावण ने ही श्रीलंका को जीता था कुबेर से। एक एडिशनल नॉलेज दे दिया थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, जिसका अर्थ पाताल है। अतः जब मैग्मा पृथ्वी के अंदर काफ़ी गहराई पर ही जम जाता है तो पातालीय चट्टानों का निर्माण होता है। अधिक गहराई पर स्थित होने के कारण मैग्मा को ठंडा होकर जमने में काफ़ी देर लग जाता है, जिसके कारण रवे बहुत बड़े होते हैं। मतलब रवे बनने के लिए टाइम चाहिए भाई साहब। ग्रेनाइट पातालीय आग्नेय चट्टानों का सबसे अच्छा उदाहरण है। दक्षिणी भारत के दक्कन पठार जो हुआ डेक्कन ट्रैप, छोटा नागपुर पठार जो आप देख रहे हैं रांची का रीजन और साउदर्न रीजन, राजस्थान तथा हिमालय के कुछ भागों में विभिन्न रंगों के जैसे भूरे, लाल, गुलाबी या सफ़ेद ग्रेनाइट मिलते हैं। ग्रेनाइट का उपयोग भवन निर्माण तथा सड़क निर्माण के लिए किया जाता है। बहुत से पुराने भवन जैसे किले व मंदिर इत्यादि ग्रेनाइट से बने हुए हैं। इवन कि हम लोग घर में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, खास करके किचन में ग्रेनाइट का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो फिर अब चलिए हाइपाबेसाल रॉक के बारे के बारे में जानिए। प्राय भूगर्भ से निकलने वाला मैग्मा धरातल पर नहीं पहुंच पाता और मार्ग में मिलने वाली संधियों तथा दरारों में ही जमकर रह ठोस हो जाता है, धीरे धीरे ठोस हो जाता है। इसका मतलब क्या है? इसमें भी बड़े बड़े रवे मिलेंगे। मध्यवर्ती आग्नेय चट्टानों का निर्माण करने वाला मैग्मा पातालीय चट्टानों के मैग्मे से जल्दी ठंडा हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो थोड़ा ऊपर हो, मतलब कि थोड़ा ही नीचे होता है, जिस कारण मध्यवर्ती आग्नेय चट्टानों के रवे पातालीय चट्टानों के रवों से छोटे होते हैं। डोलेराइट तथा पैगमेटाइट इन चट्टानों के महत्वपूर्ण उदाहरण हैं, जो कि मैंने आपको पहले भी समझाया था, लेकिन उदाहरण हमेशा आप लास्ट में ही लिखा करें, पहले मत लिख दिया करें। अब आता है टॉपिक संरचना के आधार पर आग्नेय चट्टानों का वर्गीकरण। तो हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, अधिसिलिक या अम्लीय आग्नेय चट्टानें। अगर इसको मैं बोलूं अधि, अधि का मतलब होता है ज़्यादा, जिसमें सिलिका ज़्यादा होता है, है ना, उसको हम कहते हैं ये अम्लीय मतलब एसिडिक igneous rocks. ठीक है, इसको एसिडिक igneous rocks लर्न करना कितना आसान सा लगता है। अल्प सिलिक मतलब जिसमें सिलिका की मात्रा अल्प मात्रा में है, बहुत कम है। या पैठिक, पैठिक का मतलब होता है क्षारीय, मतलब बेसिक, तो बेसिक igneous rocks हो जाएगा ये। ठीक है, तो अब ये समझिए कि अधिसिलिक को पहले समझ लीजिए कि इन चट्टानों में सिलिका की मात्रा पैंसठ से 80 प्रतिशत तक होती है। इन चट्टानों में अन्य तत्वों में सोडियम मतलब Na, पोटेशियम मतलब के तथा एल्यूमिनियम मतलब ए एल महत्वपूर्ण है। इन चट्टानों का घनत्व कम तथा रंग हल्का होता है। ग्रेनाइट तथा ऑक्सीडियन इस प्रकार की चट्टानों के प्रमुख उदाहरण हैं, ग्रेनाइट तथा ऑक्सीडियन। जबकि दूसरी ओर अगर हम अल्पसिलिक में जाएं तो अल्पसिलिक में सिलिका की मात्रा बहुत ही कम 40 से 55 परसेंट तक होती है। उन्हें अल्पसिलिक या पैठिक आग्नेय चट्टानें इसी वजह से कहते हैं। इन चट्टानों के अन्य तत्वों में लोहा मतलब Fe, मैग्नीशियम मतलब Mg तथा चूना मतलब CaCO3 महत्वपूर्ण है। इनका घनत्व अधिक तथा रंग गहरा होता है। बसाल्ट तथा गैब्रो इन चट्टानों के महत्वपूर्ण उदाहरण हैं। एक चीज़ और जान लीजिए, जैसे हम जितना बोलें अभी तक तो उससे बहुत सारी विशेषताएं भी निकल करके आती हैं। आप विशेषता आपसे पूछी जाए तो आप इस पर पहला पॉइंट दे सकते हैं कि ये कठोर होता है, मौसिब होता है मतलब स्थूल भारी, वह संहत, अगर हिंदी में कहें तो संहत, इंग्लिश में कहें तो कॉम्पैक्ट, मतलब घनत्व तो अच्छा खासा होता है। सेकंड है, इनमें रवे पाए जाते हैं, जैसा कि मैंने कहा छोटा रवा, बड़ा रवा, और अगर धरती के काफ़ी नीचे हुआ तो काफ़ी बड़ा रवा, और जैसे जैसे हम ऊपर चले जाते हैं रवा छोटा होता चला जाता है। ठीक है, अब इनमें रवे पाए जाते हैं जिनका आकार मैग्मा के ठंडा होने की गति पर निर्भर करता है। मैग्मा के शीघ्र ठंडा होने से रवे छोटे तथा देर से ठंडा होने से रवे बड़े बनते हैं। ये आप अच्छे से समझ गए हैं। इनमें परते परतें नहीं होती हैं, ठीक है, इनमें रंध्र नहीं होता है, मतलब छेद नहीं, होल नहीं होता है, जिससे इनमें जल सुगमता से प्रवेश नहीं कर सकता। इन चट्टानों पर अपरदन क्रिया बहुत मुश्किल से होता है, बहुत कम होती है। इनमें जीवाश्म, और चूंकि ये आग्नेय आग्नेय igneous रॉक है, इसमें फुसल्स कैसे पाए जाएंगे जरा सोचिए। इन चट्टानों में खनिज तत्वों की प्रधानता होती है, भर भर के खनिज होता है, जैसा कि मैं आपको पहले ही बताया कि इसमें ये है तो वो है, आयरन है, कैल्शियम कार्बोनेट है, वगैरह वगैरह। फिर देखिए एक टॉपिक है जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, टॉपिक है आग्नेय चट्टान, चट्टानों की विशेषता तो आपको बता ही दिया, igneous rocks बॉडीज। ये क्या होता है? तो मैग्मा ठंडा होकर ठोस रूप धारण करने से विभिन्न प्रकार के आग्नेय चट्टान पिंड बनते हैं, जिनका नामकरण उनके आकार, रूप, स्थिति तथा उनके आसपास पाई जाने वाली चट्टानों के आधार पर किया जाता है। तो देखिए फर्स्ट है बैथोलिथ। बैथोलिथ क्या चीज़ होता है?
तो यह सबसे बड़ा आग्नेय चट्टानी पिंड है जो अंतर्वेदी चट्टानों से बनता है। यह सैकड़ों किलोमीटर लंबा तथा 50 से 80 किलोमीटर चौड़ा होता है। यूएसए का इदाहो बैथोलिथ चालीस हजार वर्ग किलोमीटर से भी अधिक विस्तृत है, जबकि पश्चिम कनाडा का कोस्ट रेंज बैथोलिथ इससे भी बड़ा है। यह मूलतः ग्रेनाइट से बनता है, इतना ही जाने। बाकी मैंने इधर आपको फिगर बना के समझाया है, एक नज़र आप मार लें फिगर पे, जैसे कि यहाँ से एक बार समझ लें कि ऐसे ये है आपका बैथोलिथ, मैंने लिख दिया है यहाँ पर। देखिए ये बैथोलिथ है इतना बड़ा, ये सबसे ह्यूज बॉडी कहलाता है, जाइंट बॉडी कहलाता है। आ, इसके ऊपर बना हुआ फिगर देखिए, इंट्रूसिव रॉक है, आ, उनका फिगर है, स्टॉक है, लैकोलिथ है, लेपोलिथ है। एक बार खाली बस ऐसे ही नज़र मार लीजिए कि ये कैसा होता है। देखिए तस्तरी नुमा होता है, ये है सो इसका फिगर आप देख रहे हैं, मशरूम की तरह होता है। फैकोलिथ है सो जैसे कि सागरीय लहर की तरह होता है, और यदि छोटा है तो ये सीट है, पतला है तो ये सीट है, लेकिन वही बड़ा हो गया उसी शेप में तो ये सील है। और डाइक आपको पहले भी हम चर्चा कर चुके हैं, डाइक की थोड़ा सा परपेंडिकुलर होता है ये, ठीक है। इतने सारे अब इन्हीं को डील कर देता हूँ मैं कि ये क्या है। तो फर्स्ट है बैथोलिथ, ये बैथोलिथ, तो बैथोलिथ यह सबसे बड़ा, ये तो बता चुका मैं। फिर उसके बाद है सो स्टॉक है, स्टॉक को देखिए, स्टॉक छोटे आकार, आकार के बैथोलिथ को स्टॉक कहते हैं। स्टॉक का विस्तार 100 स्क्वायर किलोमीटर से कम ही होता है। इसका ऊपरी भाग गोलाकार होता है। फिर लैकोलिथ में आ, आ जाइए, लैकोलिथ ये जब मैग्मा ऊपर की परत को जोर से ऊपर उठाता है और गुंबदाकार रूप में जम जाता है, इसको अपने लैंग्वेज में जैसे आपको पसंद आ रहा है वैसे लिख दीजिए। इसका आकार एक मशरूम की तरह होता है, मैग्मा है सो धक्के मार करके ऐसे उठाता है। भाई सब में तो यही हो रहा है, सब में तो मैग्मा धक्के मार के ऊपर ही उठा उठा रहा है, लेकिन लैंग्वेज में हर जगह हम लोग को लिखना पड़ता है। हाँ, हम ये लिखेंगे ये चीज़ ज़रूर कि ये छतरी नुमा दिखाई देता है। लैकोलिथ बहिर्वेधी ज्वालामुखी पर्वत का ही एक अंतर्वेधी प्रतिरूप है। देखिए यहाँ पर लग रहा है ना कि ये बहिर्वेधी हो गया है, लेकिन है तो ये धरातल के नीचे है ना, इसलिए इसको ये चीज़ लिखना बड़ा ही आ, अच्छा रहेगा, अच्छा टच रहेगा कि लैकोलिथ बहिर्वेधी ज्वालामुखी पर्वत का एक ही अंतर्वेधी प्रतिरूप है। उत्तरी अमेरिका के पश्चिम भाग में लैकोलिथ के कई उदाहरण मिलते हैं। फिर आगे आपका लैपोलिथ, जब मैग्मा जमकर तस्तरी नुमा आकार धारण कर लेता है तो इसे लैपोलिथ कहते हैं। तस्तरी में देखिए बीच में थोड़ा सा ये रहता है, हल्का सा गड्ढा होता है ताकि आपका खाना गिरे नहीं।
ये ऐसे होता है। दोनों में फ़र्क यही है कि ये ऊपर की ओर इस तरह से ये उत्तल दर्पण की तरह होता है, ये अवतल दर्पण की तरह होता है। फिर है फैकोलिथ। ये फैकोलिथ जब मैग्मा लहरदार आकृति में जमता है तो फैकोलिथ कहलाता है, जैसा फिगर में दिख रहा है। फिर सील के बारे में देखिए, सील जब मैग्मा भूपृष्ठ के समानांतर परतों में फैलकर जमता है, समानांतर परतों में फैलकर जमता है तो इसे सील कहते हैं। और उसी का छोटा रूप सीट हो गया। जबकि डाइक क्या है, जब मैग्मा किसी लंबवत दरार में जमता है तो वो डाइक कहलाता है। इसकी लंबाई कुछ मीटर से कई किलोमीटर तक, मोटाई कुछ सेंटीमीटर से कई मीटर तक होती है। यह कठोर होता है और अपरदन के कारकों का इस पर जल्दी से प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसके फलस्वरूप आसपास की चट्टानों के अपरदन के बाद डाइक एक विशाल दीवार की तरह दिखाई देती है। झारखंड के सिंहभूमि जिले में अनेक डाइक दिखाई देते हैं। बड़ा अच्छा फिगर दिखता है, आप कभी जाएं तो ध्यान दें उधर। अब देखिए आता है ये कि आग्नेय चट्टानों का क्या आर्थिक महत्व है। तो आप इसको भी हम बोलचाल की भाषा में आपको सब कुछ समझा दिए कि आग्नेय चट्टान का जैसे बेसाल्ट है तो वो रेलवे लाइन के पीछे बीच में डालते हैं, ग्रेनाइट है तो उसको घरों में, भवनों के निर्माण में, मंदिरों के निर्माण में हम लगाते हैं। तो आग्नेय चट्टानों का निर्माण मैग्मा के ठंडा होने से हुआ है और मैग्मा अधिकांश धातुओं का स्रोत है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि विश्व के अधिकांश खनिज आग्नेय चट्टानों में ही पाए जाते हैं। आर्थिक महत्व के खनिजों में चुंबकीय लोहा, निकल एन आई, तांबा, कॉपर मतलब सी यू, सीसा जस्ता P B, Z N, chromite मतलब C R, manganese M N, tin S N, quartz का हो गया, कैल्साइट हो गया, अब अबरक हो गया, मैग्नीशियम युक्त सिलिकेट हो गया और कुछ दुर्लभ खनिज जैसे सोना, हीरा, प्लेटिनम आदि सम्मिलित हैं। ग्रेनाइट तथा बेसाल्ट का प्रयोग भवन निर्माण तथा सड़क निर्माण के लिए किया जाता है, इसको भी जरूर लिखिएगा। दक्षिण भारत में बेसाल्ट के क्षरण से रेगुर नामक काली मिट्टी का निर्माण होता है, जो कपास तथा अन्य फसलों के लिए बहुत ही उपयोगी है। जैसे कि आप देखते हैं महाराष्ट्र है, गुजरात का साउदर्न पार्ट है, साउथ वेस्टर्न वेस्टर्न पार्ट है, आंध्र प्रदेश का वेस्टर्न पार्ट है, तेल, सॉरी तेलंगाना का, आंध्र प्रदेश मत लिखिएगा, तेलंगाना का वेस्टर्न पार्ट है, वो जो है सो रेगुर से भरा पड़ा है, इसलिए यहाँ कपास की खेती बहुत ही अच्छी होती है।
कैसा लगा दोस्तों? दोस्तों एक चीज़ से मैं थोड़ा सा डिस्करेज ज़रूर हो रहा हूँ, थोड़ा सा प्लीज़ आप मेरा रिक्वेस्ट मानिए। मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी मेहनत करता हूँ, सब्सक्रिप्शन भी नहीं आता है, व्यूज़ बहुत आ रहा है, लेकिन यह सब्सक्रिप्शन नहीं आ रहा, तो थोड़ा सा मैं डिस्करेज होता हूँ। अगर आप ये सब करते रहेंगे ना, अपने दोस्तों को कन्वे करते रहेंगे, तो इससे मेरा उत्साह भी कई गुना बढ़ जाएगा। फिर आपको हम इससे बेहतर मटेरियल आपको दे पाएंगे, हम ज़्यादा मेहनत कर पाएंगे। सो इसका भी आप ज़रूर ख्याल रखें। Thank you दोस्तों, फिर से आपसे एक नया टॉपिक के साथ मिलेंगे। शायद अगला टॉपिक हमारा अवसादी चट्टानों का होगा, उससे रिलेटेड होगा। ठीक है, thank you very much.